हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज़ मेटल और नॉन मेटल की। इससे पहले आप इस चैप्टर के मैंने दो पार्ट बनाए हैं, पार्ट वन और पार्ट टू। इसमें हमने मेटल और नॉन मेटल की जो है फिजिकल प्रॉपर्टी को कंप्लीट किया है। और ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये केमिस्ट्री का इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर है कि आपको अगर आप साइंस स्ट्रीम में जाते हैं तब भी ये नाइन, टेन और इलेवन, ट्वेल्व, मतलब आप जब तक साइंस स्ट्रीम में रहोगे तब तक आपके ये काम आएगा। तो इसे केयरफुली और ध्यान से समझना है। तो आज हम आज के लेक्चर में केमिकल प्रॉपर्टीज स्टार्ट करेंगे मेटल और नॉन मेटल की। और अगर आपने फिजिकल प्रॉपर्टी नहीं समझी है तो पहले मेरी पिछली दो वीडियो को देख के उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी समझो, उसके बाद केमिकल प्रॉपर्टी को समझना। तो स्टार्ट करते हैं हम अपनी chemical properties. Chemical properties of metal and non metal. Reaction with oxygen. Oxygen से हमने क्या करना है, रिएक्शन करना है। किसकी? मेटल और नॉन मेटल की रिएक्शन करनी है। तो reaction with oxygen, you are familiar with the phenomenon of the rusting of iron. आप अपने फैमिलियर हो गए फिनोमिनन से rusting of iron. Rusting of iron means आपको पता होगा लोहे में जंग लगना। लोहे को आपने देखा होगा ना, कई हमारे घरों में तो बहुत सारी चीज़ें यूज़ की जाती है लोहे की, तो कई बार वो मॉइस्चर के संपर्क में आ जाती है, एयर के संपर्क में आ जाती है, या कोई खुले में पानी में रह जाता है तो उसमें क्या लग जाता है, जंग लग जाता है। ठीक है, तो इसी तरीके से रस्टिंग ऑफ आयरन के बारे में आपको क्या है पता होगा। आगे हम इसको थोड़ा सा ए डिटेल पढ़ते हैं। Which is formed you had also performed in class 7th an activity of the burning of magnesium ribbon in air. You had learned that in both the process oxide formation take place. The complete the following reaction of the iron and magnesium with oxygen. आपने पहले सेवन्थ क्लास में भी एक्टिविटी पढ़ी हुई है, एक रस्टिंग की और एक मैग्नीशियम की जो है ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन। तो इसी तरीके से जो रस्ट है वो भी ऑक्सीजन से रिएक्शन करके ऑक्साइड्स बनाता है, और जो मैग्नीशियम ये भी मेटल है, हमने अभी पिछली वीडियो में पढ़ा था, तो जो मैग्नीशियम है वो भी ऑक्सीजन से रिएक्शन करके क्या बनाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। तो यही यहाँ पर यही दिया है कि ये दोनों क्या होते हैं, ऑक्साइड फॉर्म करते हैं एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन से रिएक्शन करके। तो यहाँ से स्टार्ट होते हैं हमारे कुछ सिंबल। आयरन, आयरन का सिंबल क्या होता है, एफ ई, क्योंकि इसको वो फेरस यानी कि एफ ई, इसलिए इसका सिंबल क्या है, F E. Oxygen, O two, water, H two O, ये तीनों चीज़ें आपस में मिलके जो रिएक्शन करती है उसे क्या बोलते हैं, रस्ट। ठीक है, या मेटल ऑक्सीजन और वाटर के साथ रिएक्शन करके मेटेलिक ऑक्साइड बनाता है।
इसी तरीके से मैग्नीशियम, मैग्नीशियम ने किसके साथ रिएक्शन की? ऑक्सीजन के साथ। मैग्नीशियम का सिंबल Mg, ऑक्सीजन का सिंबल O2, क्या बनाता है? मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। ठीक है, तो ये यहाँ पे हमने क्या देखा, दो चीज़ देखी, सॉरी एक चीज़ ये देखी कि जो मेटल है, ये दोनों ही मेटल थे, आयरन और मैग्नीशियम, दोनों ने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके क्या बनाना है, मेटेलिक ऑक्साइड। तो यहाँ पर एक एक्टिविटी दी है, हम एक्टिविटी देखते हैं। Activity number 4.3, let us check the nature of the rust formed as a result of the reaction between iron, oxygen and water. हम चेक करते हैं नेचर में जो रस्ट अपने आप लगता है लोहे में, तो जब रस्ट लगता है वो आयरन किसके साथ रिएक्शन करता है, ऑक्सीजन और वाटर के साथ रिएक्शन करता है। ठीक है, फिर हमें क्या करना है, collect a spoonful of rust and dissolve in it very little amount of the water. तो ये जो रस्ट लग जाता है, मीन्स जो जंग लग जाता है लोहे के ऊपर, उसको हमें एक, एक स्पून क्या कर लेना है, इकट्ठा कर लेना है और इकट्ठा करने के बाद उसको वाटर में क्या कर देना है, डिसॉल्व कर देना है। You will find that the rust remaining the suspended in water, shake the suspensions well. तो इसको पानी में डाल के अच्छी तरीके से हमें घुमाना है, घुमाने के बाद इसको अच्छे से शेक कर देना है। उसके बाद क्या करना है हमने, टेस्ट। तो क्या करना है, test the, test the solution with red and blue litmus paper. Red और ब्लू लिटमस पेपर से इसका टेस्ट करना है। तो ब्लू और रेड लिटमस के बारे में आपने क्लास सेवन्थ में अच्छी तरीके से पढ़ा होगा कि जो रेड लिटमस है, वैसे मैं आपको एक बार रिमाइंड करवा देती हूँ, तो जो रेड लिटमस है वो अगर हम एसिड में डालते हैं तो हमेशा कैसा उसका कलर देता है, रेड ही देता है। और अगर ब्लू लिटमस को हम एसिड में डालते हैं तो उसका कलर क्या हो जाता है, रेड हो जाता है। मीन्स एसिड में रेड रेड रहेगा और ब्लू क्या हो जाएगा, रेड। इसी तरीके से अगर बेस है तो उसमें अगर हम रेड लिटमस डालते हैं तो वो क्या हो जाएगा, ब्लू, और ब्लू लिटमस डालेंगे तो वो ऑलरेडी क्या रहेगा, ब्लू। ठीक है, तो एसिड में रेड ऑलवेज और बेस में ऑलवेज ब्लू। ठीक है, तो यहाँ पे हमने फिर उसको लिटमस डाल के इसका परीक्षण करना है और देखना है। What do you observe, is the solution acid और बेसिक। अब आपने जो सॉल्यूशन लिया है वो क्या है, एसिड है या फिर बेस है। तो इस तरीके से देखो ये डायग्राम में दिया हुआ है कि ये जो है टेस्ट ट्यूब है। टेस्ट ट्यूब में हमने क्या किया है, टेस्ट ट्यूब में रस्ट को इकट्ठा कर लिया, उसको डिसॉल्व कर लिया। ठीक है, तो यहाँ पे ये देखो, ये नीचे पहले तो रस्ट को यहाँ इकट्ठा किया हुआ है ये प्लेट में। ठीक है, रस्ट इकट्ठा करने के बाद टेस्ट ट्यूब में क्या कर दिया, डिसॉल्व कर दिया। फिर उसके बाद ये हमने रेड लिटमस पेपर लिया और इसके अंदर डिजोल्व किया। तो अब हमने टेस्ट किया, ये नेचर टेस्ट हो गया कि नेचर में एसिड का नेचर कैसा होता है ये बताना है, ठीक है। तो आगे देखते हैं कि does copper also get rust, I have seen a greenish deposit on the surface of the copper vessels. तो ये पहेली बोल रही है, इसका मतलब क्या होता है कि जो कॉपर है, हमने लोहे में तो बोल दिया कि रस्ट होता है, जंग लग जाता है, ठीक है, और जंग लगने के बाद इसी तरीके से जो लोहे में जंग लगता है, ऐसे जो कॉपर के पोट होते हैं, कॉपर के बर्तन होते हैं या कॉपर होता है, उसमें भी उसके ऊपर ग्रीन कलर की जो है एक लेयर डिपॉजिट हो जाती है, एक लेयर आ जाती है। इसका मतलब जो कॉपर को भी क्या होता है, रस्ट होता है, मतलब वो भी क्या होती है, एक्सपोज होकर एटमॉस्फेयर में एयर और मॉइस्चर से क्या कर लेती है, रिएक्शन कर लेती है। तो आगे पढ़ते हैं हम। When a copper vessel is exposed to the moist air for long, it acquire a dull green coat. तो कॉपर जब एटमॉस्फेयर में हम खुला छोड़ते हैं तो उसके ऊपर कैसा कलर चल जाता है, ग्रीन कोटिंग आ जाती है। मीन्स अब यहाँ दो चीज़ ध्यान रखने वाले कि जो रस्ट है वो कैसा ब्राउन कलर में होता है, और जो कॉपर के ऊपर जो रिएक्शन होती है एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन और वाटर की, उसके ऊपर कैसी कोटिंग होती है, ग्रीन कोटिंग होती है, ठीक है। तो the green material is a mixture of the copper hydroxide. तो जो ग्रीन कलर का मटेरियल है अगर हम उसको देखें तो वो किसका होता है, कॉपर हाइड्रोक्साइड। कॉपर मतलब सी यू, ठीक है, सी यू ने किसके साथ रिएक्शन करना है, एच टू ओ के साथ या फिर ऑक्सीजन के साथ, तो क्या बना लेता है, सी यू ओ एच टू, ये इसको बोलते हैं कॉपर हाइड्रोक्साइड। या फिर क्या बना लेता है, कॉपर कार्बोनेट। ये फॉर्मूलेज आपको लर्न करने पड़ेंगे, copper carbonate C U C O three. तो इसकी रिएक्शन क्या हो गई अब देखते हैं। इसकी रिएक्शन जो है सी यू यानी कि क्या हो गया, कॉपर, इसने किसके साथ रिएक्शन की, वाटर के साथ, एटमॉस्फेयर की कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन के साथ। तो क्या बनाया, कॉपर ऑक्साइड और कॉपर हाइड्रोक्साइड। आगे देखते हैं हम। Now recall the activity of the burning of magnesium ribbon. अब हम अगली एक्टिविटी मैग्नीशियम रिबन की जलने की देखते हैं। The ash obtained on burning of magnesium ribbon is dissolve in water and test for it acid और बेस नेचर। अब मैग्नीशियम भी मेटल है, उसको भी हमने एटमॉस्फेयर में जलाया। जलाने के बाद जितना भी उसका जो राख था, जो पाउडर था, उसको हमने क्या किया, वाटर में डिसॉल्व करके उसको भी टेस्ट करना है कि ये एसिड है या फिर बेस है। Is the solution acid और base, how do you, how do you ascertain this. आपने क्या पता लगाया कि ये एसिड है क्या बेस है। You have, sorry, you must have observe that the red litmus turn blue. आपने क्या देखा, जो रेड लिटमस डाला वो कैसा हो गया, ब्लू हो गया। तो अभी जस्ट मैंने आपको बताया था, अगर ब्लू ब्लू कलर आ रहा है इट मीन्स वो क्या है, बेस है। अगर रेड रेड होता है तो वो क्या होता है, एसिड। तो इससे हमें क्या हो रहा है, अगर ब्लू हो जा रहा है लिटमस तो इसका मतलब वो कैसा नेचर दे रहा है, basic in nature. So oxides of magnesium is also basic in nature. In generally metallic oxide are basic in nature. Let us now observe the reaction of the non metal with oxygen. तो अब इसमें आपने क्या पढ़ा कि जो मेटल है वो ऑक्सीजन से रिएक्शन करके क्या बनाता है, मेटलिक ऑक्साइड, ठीक है। और मेटलिक ऑक्साइड का नेचर कैसा होता है, basic in nature. I hope इतना समझ आ गया आपको, ठीक है। नेक्स्ट आगे स्टार्ट करते हैं एक्टिविटी 4.4। इसमें क्या दिया हुआ है आपको कि to the demonstrated by the teacher in the class, इसको टीचर के साथ क्लास में करना है। तो take a small amount of the powder of the sulphur in a deflecting of the spoon and the heat it. If the deflating spoon is not the available, you may take a metallic cap of any bottle and wrap a metal wire around and it and give it the shape shown in figure 4.4। तो यहाँ पे देखो आपको फिगर में दिया हुआ है इस तरीके की बोतल, ठीक है, ये इस तरीके की बोतल, इस तरीके की एक बोतल लेनी है, ठीक है। मान लो आपके पास नहीं है इस तरीके की बोतल तो आप इस शेप में किसी कोई भी बॉटल्स ले सकते हो, कोई भी, आ, दूसरी स्पून से इस शेप का बना सकते हो, ठीक है। जिसमें हम एक स्पून जो है पाउडर लेंगे, किसका, सल्फर का पाउडर लेंगे। इस तरीके की जो ये डायग्राम में बॉटल दिख रही है इस तरीके की बॉटल्स, ठीक है, ये टेस्ट करने के लिए हमने लेना है। तो अब इसको देखते हैं आगे। As a sulphur start burning, as sorry, as soon as sulfur start burning, introduce the spoon into a gas jar and tumbler, cover the tumbler with the lid of the ensure of the gas collect does not escape, remove the spoon after the some time. Add a small quantity of water into the tumbler and quickly replace the lid. Shake the tumbler well, check the solution red and blue. अब जो हमने यहाँ पे टम्बलर लिया था इस तरीके से, इस स्पून में यहाँ पर ये स्पून है, ठीक है, इस स्पून में हमने यहाँ पे कौन सा पाउडर ले लिया था, सल्फर पाउडर, ठीक है। मान लो आपके पास ऐसा स्पून नहीं था तो आप कुछ इस तरीके से स्पून बना सकते हो। एक कोई भी मेटेलिक कैप ले लो और उसको वायर के साथ लपेट लो तो ये आपका बन गया स्पून, ठीक है। तो अब इस स्पून को हमने इस जार के अंदर क्या कर दिया, ये देखो यहाँ इस तरीके से यहाँ पर अंदर रख दिया। उसके बाद क्या करना है, इसके पास जब ये बर्न होगा, जलेगा, तो हम जो इसका पाउडर होगा उसको देखेंगे और चेक करेंगे कि ये क्या होता है। तो जब इसका टेस्ट करेंगे तो इसके लिटमस पेपर पे और देखेंगे कि इसके टेस्ट करने के बाद लिटमस पेपर का कलर क्या हो जाता है। तो हमने जब इसमें रेड लिटमस डाला तो रेड लिटमस का कलर कैसा रहा, रेड ही रहा कि ब्लू हो गया। ये हमने क्या टेस्ट के बाद पता लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टेबल दी हुई है, इस टेबल के थ्रू आपको पता लगाना है कि जो रेड लिटमस का कलर क्या हो गया था। वैसे मैं आपको बता दूँ जो सल्फर था वो क्या होता है, नॉन मेटल होता है। तो नॉन मेटल क्या होता है हमेशा, एसिड इन नेचर, और मेटल जो होता है वो क्या होता है, basic in nature. Non metal क्या होता है, एसिड इन नेचर। तो यहाँ पे एक टेबल दी हुई है, इसमें जैसे कि फॉर एग्जांपल दिया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, इसमें मेटल क्या है, कैल्शियम, सल्फ्यूरिक एसिड दिया हुआ है, इसमें मेटल नॉन मेटल क्या है, सल्फर है। तो इस तरीके से आपने ये सारी टेबल फिल करनी है और कंप्लीट करनी है कि बेस का नाम बताना है कि जब यहाँ पे क्या करना है आपने, ये मेटल सारी लिख देनी है, ठीक है। इस जगह पे सारी मेटल लिख देनी है। इस मेटल की ऑक्सीजन या एटमॉस्फेयर के वाटर के साथ रिएक्शन करके यहाँ लिखना है। उसके बाद यहाँ पर क्या लिखनी है, नॉन मेटल्स लिखनी है, फिर उनकी रिएक्शन के बाद क्या बनता है वो लिखना है। तो आप ये देखोगे कि वो एसिडिक इन नेचर होता है और वो क्या होता है, बेसिक इन नेचर होता है। मतलब मेटल जो है वो बेसिक इन नेचर होती है और एसिड जो है वो कैसा होता है, ओ सॉरी नॉन मेटल जो होता है वो कैसा नेचर का होता है, एसिडिक इन नेचर होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक जो है हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया हो, तो please like, subscribe and share my video.